सॉरी। दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा नौ के विज्ञान के एनसीईआरटी की किताब से एक क्वेश्चन लगाने जा रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है, निम्न यौगिकों के सूत्र इकाई द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। ये इसके इकाई द्रव्यमान का परिकलन करना है। पहला है जेड एन ओ, दूसरा है एन ए टू ओ यानी जिंक ऑक्साइड, सोडियम ऑक्साइड एवं K two C O three, K two C O three potassium carbonate. ये तीसरा है पोटेशियम कार्बोनेट। इसका हमको क्या ज्ञात करना है? ये सूत्र जो हमारा सूत्र दिया गया है, एक सूत्र है, ये दो सूत्र है, ये तीन सूत्र है। निम्न यौगिकों के सूत्र, ये किसके सूत्र है? यौगिक के सूत्र है। एक नंबर एक सूत्र ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है। तीन यौगिकों के सूत्र दिए गए हैं। इकाई द्रव्यमान का परिकलन करना है, यानी इसका द्रव्यमान हमको ज्ञात करना है। ये हमको प्रश्न में दिया गया है और यह भी दिया गया है, यह भी दिया गया है जड, यानी जो है जड एन का, जड एन का जिंक का द्रव्यमान है पैंसठ यू और सोडियम का द्रव्यमान है तेईस ए यू और पोटेशियम का द्रव्यमान है ट्वेंटी नाइन यू और कार्बन का द्रव्यमान है बारह यू, ऑक्सीजन का द्रव्यमान है सोलह यू. कहने का मतलब है इसका द्रव्यमान भी दिया गया है। इसको, इसका मात्रक ए एम यू होता है, लेकिन इस प्रश्न में यू दिया गया है। तो हम एक एक करके हल करते हैं। कैसे हल करते हैं? ये जिंक पहला हमारा है zinc Z N O, zinc oxide. Zinc oxide का अणुभार यानी इकाई द्रव्यमान का परिकलन करना है, इसका अणुभार ज्ञात करना है। तो जिंक का हमारा है, जिंक का यहाँ दिया गया है भार वजन दिया गया है पैंसठ यू. जिंक का कितना भार दिया गया है? ये हमारा सिक्सटी फाइव यू ये हमारा है। और ऑक्सीजन का कितना दिया गया है? सोलह यू. कितना है? सोलह यू ये ऑक्सीजन का है। तो दोनों जुड़ करके हो जाएगा हमारा छः पाँच ग्यारह और एक हासिल और छः दो आठ, इक्यासी यू हो जाएगा। इसका हमारा जिंक ऑक्साइड का द्रव्यमान, इकाई द्रव्यमान इक्यासी ए यू हो जाएगा। इसी तरह से हम सोडियम ऑक्साइड का निकालेंगे N A two O, N A two O का हम इकाई द्रव्यमान निकालेंगे। सोडियम का प्रश्न में दिया गया है तेईस, कितना दिया गया है? तेईस, तेईस और कितना इसके सोडियम के अणुओं की संख्या दो है, इसलिए दो से गुणा हो जाएगा। प्लस ऑक्सीजन का दिया गया सोलह यू, सोलह और यू को हम आखिरी में लिख लेंगे तो ते तेईस दूनी छियालीस और प्लस सोलह ये हम जोड़ेंगे तो हमारा हो जाएगा छः दूनी बारह और हासिल एक हो गया चार दो छः बासठ यू हो जाएगा। ये ये हमारा सोडियम हाइड्रोक्साइड का है। अगला है potassium carbonate, potassium carbonate K two सी ओ थ्री, इसका भी हमको निकालना है इकाई द्रव्यमान। तो पोटेशियम का क्या है, इस पोटेशियम का प्रश्न में दिया गया ट्वेंटी नाइन, शायद थर्टी नाइन, उनतालीस, ये हमारा दिया गया उनतालीस, थर्टी नाइन, और कितने परमाणु है, दो, दो से गुणा प्लस कार्बन का बारह प्लस ऑक्सीजन का सोलह है, और कितने अणु है, तीन, इसलिए तीन से गुणा हो जाएगा, सोलह गुणे तीन, तो ये हो जाएगा नौ दूनी अट्ठारह के आठ हासिल एक, तीन दूनी छः एक सात, ये हो जाएगा। और ये हमारे बारह ऐसे ही है, बारह रहेगा, और सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, छः त्रिक अट्ठारह के आठ हासिल एक, और तीन एक कम तीन एक चार, सोलह तिया अड़तालीस, ये अड़तालीस हो गया। अब हम इसको जोड़ेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, आठ दो दस, आठ अट्ठारह, अट्ठारह के आठ हासिल एक, चार एक पाँच, एक छः और सात छः तेरह, एक सौ अड़तीस यू हो जाएगा। इसका हमारा एक सौ अड़तीस हो जाएगा पोटेशियम कार्बोनेट का इकाई द्रव्यमान।